इंडिगो भारत की सबसे बड़ी एरलाइन कमपनी है और हमेशा अपने यात्रियों के लिए कुछ न कुछ यूनिक करती रहती है। कोलकाता रेपकेस के बाद देश भर में महिलाओं की सुरक्षा की बात हो रही है। लोग सडकों पर उतर कर प्रदर्शन कर रहे हैं। ऐसे में इंडिगो ने भी एक बड़ा एलान किया है। इंडिगो ने महिलाओं को ये सुविधा दी है कि वो फ्लाइट में यात्रा से पहले ये तय कर सकती हैं कि उन्हें किसी पुरुष यात्री के बगल में बैठना है या नहीं बैठना है। ये महिला यात्रियों के च्वाइस पर है, कि अगर वो नहीं चाहती कि कोई पुरुष यात्री उनके बगल में किसीट पर बैठे, तो एरलाइन उनके अनुसार ही टिकट बुग करेगी। इससे पहले मई में भी इंडिगो ने कुछ ऐसा ही किया था, अक्सर फ्लाइट्स में सफर के दोरान महिला यात्रियों को वास्रूम जाने के लिए भी पुरुषों के बीच से होकर जाना पड़ता है, इसमें उन्हें जीजक महसूस होती है, लेकिन अब इंडिगो एरलाइन महिलाओं के लिए अपनी फ्लाइट में नई सेवा चालू कर दी है, जिसके तहट महिलाएं अपनी सीट चुन सकती है, अब इंडिगो ने महिलाओं को ये स्विकल्ब दिया है कि उनके आस पास कोई भी पुरुष यात्री नहीं बैठ सकते है, इंडिगो एरलाइन अपने यूनिक तर तरीकों के लिए जाना जाता है, हाला कि कभी कभी कुछ ऐसा हो जाता है कि उस पर सोशल मीडिया पर बहस शुरू हो जाती है, जैसे क्या आपने सोचा है कि फ्लाइट में कोई आपसे क्यूट चार्ज वसू लेगा, लेकिन हाली में एक यात्री के साथ इंडिगो फ्लाइट का टिकट बुक किया और टिकट के भुकतान विवरन में एक क्यूट फिस देखकर हरान रह गया, लखनव से बेंगलूरू के फ्लाइट टिकट बुक करने वाले एक वकील ने इंडिगो एरलाइन से क्यूट फिस के बारे में सवाल किया, उन्होंने हवाई अड़े पर उपयोग किये जाने वाले उपकरणों के लिए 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 इंडिगो एरलाइन ने सफाई दी क्यूट फिस का मतलब कॉमन यूजर टर्मिनल एक्विपमेंट शुल्क है जो हवाई अड़े पर उपयोग होने वाले मेटल डिटेक्टर एसकेलेटर और अन्यूप करणों के उपयोग के लिए किया जाता है यह जानकार यह आपको कैसे लोगी कमेंट बॉक्स में मिताएं जुड़े रहें टीविन डिश्टल के साथ नमस्कार